अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में Lahore के दो बड़े mega projects की latest update लेके आया हूँ आपके पास। ये वो दो प्रोजेक्ट्स हैं जिनका आप लोग बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे थे। बहुत सारे लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ रहे थे कि ये प्रोजेक्ट्स कब जो हैं वो इनको गो हेड मिलेगा और इन पे काम शुरू होगा। मैं बात कर रहा हूँ garhi shahu चौक में जो flyover और अंडरपास बनाया जा रहा है, और दूसरे नंबर पे जो प्रोजेक्ट है karim block, जो अल्लामा इकबाल टाउन में करीम ब्लॉक है वहदत रोड पे, वहाँ पे जो एक अंडरपास बनाया जाना है। इन दोनों प्रोजेक्ट्स को गो अहेड मिल गया है। आज जो वज़ीर आला पंजाब हैं मरियम नवाज़, उन्होंने बाकायदा LDA को बुला के ब्रीफिंग ली थी कि कौन से ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो अप्रूव हुए हुए हैं और जिन पे काम शुरू करवाया जा सकता है। तो उनको ब्रीफिंग में ये बताया गया था कि ये प्रोजेक्ट्स जो हैं ये अप्रूव हो गए हुए हैं, इन पे काम शुरू होगा। तो इन प्रोजेक्ट्स की डिटेल में जाने से पहले रिक्वेस्ट होती है आपसे कि चैनल सब्सक्राइब कर लें, जो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर किया करें इस कंटेंट को ताकि इन्फॉर्मेटिव कंटेंट सब तक पहुँचता रहे। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको इन प्रोजेक्ट्स की डिटेल भी बताऊंगा, मैप भी, इनके जो ऑफिशियल मैप्स हैं वो भी शेयर करूंगा, और मैं garhi shahu वाला जो प्रोजेक्ट है उसको इस वीडियो के अंदर ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करूंगा। बाकी जो आ, कल वाली वीडियो होगी उसमें करीम ब्लॉक, क्योंकि एक बड़ा प्रोजेक्ट है, करीम ब्लॉक के ऊपर जो अंडरपास बनाया जा रहा है वो एक बड़ा प्रोजेक्ट है, तो उसके हवाले से ये basically signal free corridor M two motorway तक बनना है। उसको मैं कल की वीडियो में डिटेल में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। कल की वीडियो भी लाजमी देखिएगा। आज की वीडियो में बेसिकली मैं आपको इसके official map Garhi shahu flyover और अंडरपास के ऑफिशियल मैप्स शेयर करूँगा और इसकी अलाइनमेंट बताऊँगा मैप के ऊपर कि ये क्या अलाइनमेंट बन रही है। तो तो सबसे पहले आप Lahore न्यूज़ में जो ये रिपोर्ट हुआ है, आप पहले वो न्यूज़ सुने, उसके बाद वीडियो की डिटेल में जाते हैं।
नौमुंतखब पंजाब हुकूमत पहले ही दो मेगा तरक्याती मनसूबों का संग बुनियाद और एक मनसूबे का इफ्तिताह करेगी। LDA ने वज़ीर आला मरियम नवाज़ को प्लान पेश कर दिया। garhi shahu चौक flyover और करीम ब्लॉक अंडरपास मनसूबे का संग बुनियाद रखने से मुतल्लिक रिपोर्ट पेश की गई है। ज़ैनुल आबिदीन की ये रिपोर्ट देखिए।
नौ मुंतखब पंजाब हुकूमत को आइंदा माह दो mega project का संग बुनियाद और एक इफ्तिताह करने का प्लान। LDA ने नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ को प्लान पेश कर दिया। मनसूबाजात के डिज़ाइन और लागत से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। अल्लामा इकबाल रोड garhi shahu चौक के मकाम पर flyover और अंडरपास तामीर किया जाएगा। जिन्ना अस्पताल से करीम ब्लॉक जाने वाली सड़क पर अंडरपास तामीर किया जाएगा। flyover और अंडरपास की तामीर के लिए तीन अरब अस्सी करोड़ रुपए का तखमीना लगाया गया है। करीम ब्लॉक अंडरपास की तामीर के लिए दो अरब अस्सी करोड़ रुपए तखमीने का प्रोजेक्ट भी पेश किया गया। अंडरपास की तामीर के लिए अराजी एक्वायर नहीं की जाएगी। LDA ने आइंदा माह इफ्तिताह के लिए बंद रोड एक्सेस कंट्रोल कॉरिडोर का प्लान भी पेश कर दिया। कैमरा टीम के हमरा ज़ैनुल आबिदीन, Lahore न्यूज़।
जी व्यूअर्स, आपने न्यूज़ मुलाहिज़ा की, Lahore न्यूज़ पे रिपोर्ट हुआ था। ये बेसिकली वो पॉइंट है garhi shahu में जो चौक बनता है, एक रेलवे स्टेशन की तरफ रोड जा रही है, एक जीटी रोड की तरफ जा रही है। इसको मैं मैप पे ज़रा बेटर तरीके से एक्सप्लेन कर दूंगा आपको। इसके जो ऑफिशियल मैप्स हैं, जो इसकी आप कह लें कि डिज़ाइन प्रिपेयर किया गया है बेसिकली, वो ये डिज़ाइन है, ये जो आपके सामने नज़र आ रहा है। इसमें flyover एक तरफ से रैंप आपको चढ़ता नज़र आ रहा है, एक तरफ से रैंप उतर रहा है, दरमियान में चौक पे ये flyover की लेंथ जो है ये येलो कलर की स्ट्रिप है और जो ऑरेंज कलर की स्ट्रिप है वो बेसिकली अंडरपास है। तो इसमें जो एक तरफ की ट्रैफिक है उसके लिए flyover होगा, दूसरी तरफ की ट्रैफिक के लिए अंडरपास यूज़ होगा। इस तरह करके ये जो है ये प्लान किया जा रहा है। Garhi shahu एक अच्छा खासा रशी पॉइंट है। एक तरफ से ये जीटी रोड से लिंक होता है, एक तरफ से रेलवे स्टेशन की तरफ लिंक होता है और दूसरी तरफ से ये जा रहा है किनाल रोड की तरफ। तो ये यहाँ पे अच्छा खासा रश हो जाता है बिजी आवर्स में। अभी यहाँ पे मैं आपको मैप पे ले जाके एक्सप्लेन करता हूँ, मैप पे आप समझें इसको। व्यूअर्स, मैप पे मैं आपको इसकी अलाइनमेंट एक्सप्लेन कर देता हूँ garhi shahu flyover और अंडरपास की। ये बेसिकली जो एरिया है ये Garhi shahu का एरिया है। इसमें जो चौक बनता है Garhi shahu चौक, वो बेसिकली ये वाला जो पॉइंट है, ये क्वीन मैरी कॉलेज के पास, ये अल्लामा इकबाल रोड पे ये वाला एक पॉइंट बनता है। इस पॉइंट पे इसको Garhi shahu चौक कहते हैं। इस पे काफ़ी रश होता है। इसमें ये चौक पे रश होने की वजह ये है कि बहुत बड़ी बिजी रोड्स को ये लिंक कर रहा है। कैसे? यहाँ से ये Garhi shahu जो चौक है ये एक तरफ से जीटी रोड से लिंक होता है, ये जीटी रोड है, यूटी Lahore और ये सारी एरियाज़ आ जाते हैं यहाँ पे रशी आवर्स में। यूटी Lahore की जो ज़ाहिर स्टूडेंट्स जो बसें निकलती हैं, स्टूडेंट्स निकलते हैं, तो उसका रश भी हो जाता है रशी आवर्स में। इसके अलावा वैसे भी छुट्टी के टाइम यहाँ पे बहुत कंजस्टेड सा एरिया है, वो रश होता है। तो जीटी रोड से लिंक होता है एक तरफ से ये, एक तरफ से ये Lahore रेलवे स्टेशन, जो ये रेलवे स्टेशन है Lahore का, एक इसके साथ लिंक होता है, ये अल्लामा इकबाल रोड जो जा रही है। और इसके अलावा ये अल्लामा इकबाल रोड अगर हम पीछे की तरफ फॉलो कर लें तो ये किनाल रोड से लिंक होती है। तो यहाँ पे ये अच्छा खासा बिजी एरिया, और ये अल्लामा इकबाल रोड बहुत छोटी रोड है, ये इतनी बड़ी रोड नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे रेलवे स्टेशन भी पास है, जिसकी वजह से रेलवे स्टेशन तो आपको पता है चौबीस घंटे यहाँ पे आमदोरफ्त रहती है। फिर यहाँ पे ये अंदरून Lahore आ जाता है। अगर आगे चले जाएँ ना आप, रेलवे स्टेशन से थोड़ा आगे चले जाएँ तो लक्ष्मी और मैकलोड रोड आ जाता है, और यहाँ पे ग्वाल मंडी, और ये बेसिकली ये अंदरून Lahore सर्कुलर रोड आ जाती है, दिल्ली दरवाज़ Lahore के दरवाजे आ जाते हैं सारे। तो ये अच्छा खासा एक बिज़ी एरिया है, जिसकी वजह से यहाँ पे अच्छा खासा रशी आवर्स बेसिकली सुबह जो ड्यूटीज़ पे लोग जाते हैं, स्कूल की में स्कूल बच्चे जाते हैं या कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ जाते हैं लोग, इसके अलावा शाम के टाइम और दोपहर के टाइम, ये तीन टाइम में यहाँ अच्छा खासा रश हो जाता है। इस रश को कैटर करने के लिए यहाँ पे Garhi shahu चौक में जो मैंने आपको भी दिखाया है पॉइंट, यहाँ पे प्लान किया गया था एक flyover और एक अंडरपास। flyover जो है वो बेसिकली प्लान किया गया था कि जो किनाल से, ये पीछे किनाल है, किनाल से जो ट्रैफिक आ रही है अल्लामा इकबाल रोड पे, जो किनाल से रेलवे स्टेशन की तरफ जा रही है उसके लिए flyover, और जो ट्रैफिक जिसने जिस ट्रैफिक ने बेसिकली उधर से इस तरफ को आना है, रेलवे स्टेशन से पीछे आना है केनाल रोड की तरफ, उसके लिए अंडरपास, और ऊपर की तरफ जो रोड होगा यानी कि सारा लोड जो है आने जाने वाला उस तरफ यानी इस अल्लामा इकबाल रोड के क्रॉस, वो अंडरपास और flyover को यूज़ करेगा और ऊपर से जो है कोई इशारा नहीं, नहीं होगा। मतलब यहाँ पे जो ट्रैफिक है वो यहाँ पे जो चौक है यहाँ पे इशारा ख़त्म कर दिया जाएगा, तो ट्रैफिक जो है जो जिसने पीछे से आना है क्वीन मैरी कॉलेज वाली साइड से, वो ये आगे ब्रिज आता है जो garhi shahu का ब्रिज है, मशहूर ब्रिज है जो आगे जीटी रोड की तरफ जा रहा है, तो इसके लिए जो है ना वो ऊपर किसी किस्म का कोई इशारा नहीं होगा, इशारा भी ख़त्म हो जाएगा और जो अल्लामा इकबाल के रोड के क्रॉस जो ट्रैफिक जाएगी उसके लिए जो है ये ब्रिज और अंडरपास काम करेंगे, ठीक है। तो ये आपको होपफुली थोड़ा सा अलाइनमेंट इसकी एक्सप्लेन मैंने कर दी है। अच्छा, इसके अलावा ये प्रोजेक्ट की मैं बारे में आपको बता दूं, ये प्रोजेक्ट अप्रूव हुआ था अभी जो पिछले महीने इनकी थर्टी सेवन्थ मीटिंग हुई थी प्लानिंग कमीशन की। बेसिकली एक पी डी डब्ल्यू पी एक फॉरम है जहाँ पे ये जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं पंजाब के वो अप्रूव होते हैं। प्लानिंग कमीशन एक बोर्ड बना हुआ है पी डी डब्ल्यू पी, वो बोर्ड अप्रूव करता है प्रोजेक्ट्स को। उसके बाद यानी बेसिकली वो ये देखते हुए कि हमारे पास बजट की क्या पोजीशन है, किस चीज़ के लिए कितना बजट रखा हुआ है, बजट की पोजीशन देखते हुए, ज़रूरत महसूस करते हुए, ओवरऑल उसमें नुमाइंदे LDA के नुमाइंदे भी होते हैं और डिपार्टमेंट्स के नुमाइंदे होते हैं, तो वो ज़रूरत को महसूस करते हुए और अर्जेंसी को महसूस करते हुए और बजट को देखते हुए फ़ैसला कर लेते हैं कि ये प्रोजेक्ट होगा। तो ये प्रोजेक्ट पी डी डब्ल्यू पी से तकरीबन वन मंथ बैक अप्रूव हुआ था और उस garhi shahu flyover underpass तो हुआ था, तकरीबन तीन अरब अस्सी करोड़ रुपए की लागत का ये प्रोजेक्ट है जिसमें अंडरपास और flyover बनना है garhi shahu चौक में। इसके अलावा दूसरा प्रोजेक्ट जो अप्रूव हुआ था वो करीम ब्लॉक का जो अंडरपास है, जो मैं इंशाल्लाह कल की वीडियो में आपको एक्सप्लेन करूंगा, वो भी उधर से ही अप्रूव हुआ था। ये दोनों प्रोजेक्ट्स अप्रूव हुए थे और अब इन पे वर्किंग। अब जो मरियम नवाज़ साहिबा ने बेसिकली जो आज मीटिंग कंडक्ट की है उसमें LDA से पूछा है कि आपके पाइपलाइन में कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं जिनका इनॉग्रेशन मैं कर सकती हूँ और जिनको मैं सुपरवाइज़ कर सकती हूँ आगे। यानी कि ज़ाहिर है कि उन्होंने भी अब आना है तो उन्होंने भी अपने खाते में प्रोजेक्ट्स जो है ना वो लिखवाने हैं, तो इस वजह से उन्होंने ये ब्रीफिंग्स ली थी और आज उनको बताया गया कि आप अगले मंथ यानी कि मार्च जैसे ही स्टार्ट होगा आप बंद रोड प्रोजेक्ट का इफ्तिताह भी कर सकती हैं क्योंकि वो कंप्लीट हो रहा है। इंशाल्लाह अभी एक दो वीक में आप देखेंगे कि उसका इनाग्रेशन भी हो जाएगा। मैं वो वीडियो बनाऊंगा, आपको बताऊंगा, उसकी अलाइनमेंट वगैरह वो ओपन हो जाएगा पब्लिक के लिए। बंद रोड का पैकेज वन अब उस पर पैकेज टू पे काम हो रहा है ना, पैकेज वन तो कंप्लीट हो गया हुआ है। इसके अलावा ये जो प्रोजेक्ट है जिसका मैं बता रहा हूँ आपको garhi shahu flyover और ये जो दूसरा mega project Karim block underpass, ये भी इनाग्रेट होगा। तो होपफुली ये दोनों प्रोजेक्ट जो हैं विद इन वन और टू वीक ये बाकायदा तौर पे इस पर काम शुरू हो जाएगा। मैं इंशाल्लाह वो अपडेट भी लाऊंगा आपके लिए। कल की वीडियो ज़रूर देखिएगा, कल मैं करीम ब्लॉक का जो सिग्नल फ्री कॉरिडोर है उस पर वीडियो बनाऊंगा। होपफुली ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो यार लाइक सब्सक्राइब किया करें चैनल को। अगली वीडियो में मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।